हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो चलिए यहाँ पे हम काम करना शुरू करेंगे। मार्केट के अंदर हमें कुछ गैप अप देखने को मिला, फास्टली मार्केट ऊपर निकल गया और अब फास्टली मार्केट नीचे आने की कोशिश करा है और निफ्टी के अंदर भी ऑलमोस्ट ऐसा ही मोमेंटम हमें नज़र आ रहा है। तो जिस प्रकार का मार्केट है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट लॉस वगैरह तो हमारा ज़्यादा हो सकता है, लेकिन हमें जो पोजीशन यहाँ पे लेना होगा, पुट साइड का हम ट्रेड लेने वाले हैं। तिरपन तीन सौ का पुट ऐड करेंगे, नौ सौ क्वान्टिटी मैं बाई कर लेता हूँ। ऐसी मार्केट में देखिए जो बनेगा ना वो बड़ा ही होता है, तो आपको ध्यान रखना चाहिए जब हमारे पास कम कैपिटल हो और अगर हमें पैसा मार्केट के अंदर बनाना हो तो ऐसे वोलाटाइल मार्केट में कम क्वांटिटी के साथ काम कर ले, उससे भी ज़्यादा पैसा बना लोगे आप। बड़ी क्वांटिटी कर लोगे ट्रेड तो उसमें क्या होगा, आप उस चीज़ को हैंडल कर नहीं पाओगे। तो यहाँ पे बैंक निफ्टी का सात सौ पचास क्वान्टिटी और बाय कर लेते हैं। और फिर अपना निफ्टी के अंदर वैसे आवश्यकता तो नहीं है, लेकिन क्योंकि एक्सपायरी का हम एक इंडेक्स ज़रूर रखते हैं तो बारह सौ क्वांटिटी यहाँ पे हम बाय कर लेंगे। तो अभी हमें कुछ प्रॉफिट मार्केट के अंदर नज़र आ रहा है और प्रॉफिट कितना हम मार्केट के अंदर कैप्चर कर सकते हैं, मार्केट कितना डाउन साइड मोमेंटम कर सकता है, अब क्या रिट्रेसमेंट मार्केट में होगा या नहीं होगा, वो सब बातें चार्ट में देखने की हम कोशिश करेंगे। ओवरऑल देखिए यहाँ पे मार्केट ने क्या किया है, मार्केट ने अपसाइड का मोमेंटम किया। तो जैसे ही अपसाइड का मोमेंटम होता है उसमें क्या होता है, बायर ऐड हो जाते हैं और जैसे ही फिफ्टी थ्री थाउजेंड का रेजिस्टेंस लेता है उसमें सेलर मार्केट के अंदर ऐड हो जाते हैं। तो नॉर्मली तो ऐसे सेलर को मार्केट निकाल देता है, रिट्रेसमेंट वगैरह किया भी था मार्केट ने, लेकिन फिर से रिजेक्शन दिया होगा तो मे बी सेलर बैठे रह गए होंगे। इसी कारण गैप अप मार्केट ओपन हो गया। गैप अप के बाद जैसे ही फिफ्टी थ्री थाउजेंड का ब्रेकआउट हुआ तो जो भी यहाँ पे थोड़ा लालच करके जो भी सेलिंग कर वगैरह करके गए थे उन सभी के मार्केट ने क्या कर दी, एसएल वगैरह हिट कर दी। ऊपर फिर मार्केट में क्या नहीं रहे, एसएल वगैरह रहे नहीं। एक बात हमें और क्या नज़र आ रही है कि कल भी मार्केट क्या किया था, कंटिन्यू अपसाइड चला गया था, आज भी कंटिन्यू ऊपर जाने की कोशिश करा है। तो अगर ऐसा करेगा तो यहाँ पर तो सेलर ट्रैप हो गए, लेकिन अब यहाँ पे नए सेलर मार्केट के अंदर ऐड नहीं होने वाले, क्योंकि किसी को लालच नहीं आएगा, सभी को डर है कि कल भी मैंने ट्रेड किया था सेलिंग का लॉस हो गया, आज भी मैं सेलिंग करूँगा मेरा लॉस हो गया हो जाएगा, तो प्रॉब्लम ज़्यादा बनती हुई नजर आएगी और मार्केट ऑलरेडी पॉजिटिव जा रहा है। तो जब तक मार्केट ऊपर जा रहा था दूसरे लोगों के ऐसे लीड कर रहा था, तब तक मैंने कुछ नहीं किया। जब अच्छे से रिजेक्शन आया तब जाकर हमने काम किया। अब ये रिट्रेसमेंट के चक्कर में कोई बाइंग करेगा तो मार्केट क्या करेगा, धीरे धीरे करता हुआ और ज़्यादा नीचे आ जाएगा। अब देखिए इसमें जो ग्रीन कैंडल बनेंगे उसमें हो सकता है हमें लॉस वगैरह नज़र आना शुरू हो जाए, तो लॉस थोड़ा बहुत हमें ज़्यादा रखना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में मोमेंटम है फास्ट, और ऐसे फास्ट मोमेंटम में थोड़ा बहुत लॉस बड़ा होना या फिर प्रॉफिट बड़ा होना कोई बड़ी बात नहीं होगी। तो ऐसी कंडीशन को देखते हुए मुझे लॉस वगैरह को कुछ ज़्यादा ही रखना पड़ेगा। इतना ज़्यादा भी नहीं कि हम होल्ड नहीं कर सकते, जो लिमिट के आसपास ही हम रखेंगे, लेकिन अभी लॉस वगैरह काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। तो रिट्रेसमेंट को तो देखिए यहाँ पे झेलना ही पड़ेगा। डायरेक्टली अगर हम यहाँ पे ये सोचेंगे हमारा पैसा बन जाएगा, ऐसा नहीं है। मार्केट के अंदर क्या होते हैं, मेरे जैसे भी लोग होते हैं जो डायरेक्टली देखते हैं कि मार्केट ने यहाँ पे गिरना शुरू किया, चलो सेल लेते हैं, तो उनको भी तो मार्केट निकालता है, उनकी भी तो साइकोलॉजी चेंज करना होता है। तो थोड़ा बहुत साइकोलॉजी चेंज करेगा, लेकिन ओवरऑल यहाँ पे एसएल वगैरह जो सेलर बैठे थे उनके मार्केट एसएल खा चुका है। दूसरा हमें क्या नज़र आ रहा है कि मार्केट में अब जैसे जैसे ऊपर जाएगा एक प्रोबेबिलिटी बनती कि बायर यहाँ पे आ सकते हैं, सेलर तो आएंगे नहीं, कम ही आएंगे। क्यों आएंगे? क्योंकि कल भी उन्होंने सेलिंग करने का ट्राई किया था, मार्केट कंटिन्यू ऊपर चला गया। आज भी मार्केट उन्हें ऊपर ही जाता नजर आ रहा है, तो प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम है कि मार्केट ऊपर चला जाए। अदरवाइज अगर चला जाता है फिर आपको पता है हमें लॉस वगैरह बुकिंग करके मार्केट से निकलना पड़ेगा। तो ये ऐसा नहीं होता कि सौ परसेंट यहाँ पे मेरा प्रॉफिट बनेगा। अगर सौ परसेंट का पता होता तो पूरा कैपिटल लगा देता एक ही दिन के अंदर। तो कभी मार्केट के अंदर इस प्रकार हम ट्रेड नहीं करेंगे कि हमें एक दिन के अंदर सब कुछ चाहिए। ट्रेडर बहुत ज़्यादा गलती क्या करते हैं, उनके पास बहुत बड़ा कैपिटल होता है। कैपिटल होने के बाद वो एक महीने, दो महीने, तीन महीने ऐसा ट्रेड करेंगे जो छोटा छोटा, लेकिन एक दिन उनके दिमाग के अंदर आएगा कि चलो आज तो मुझे मार्केट का पता लग गया, मैं बड़ा पैसा लगा देता हूँ और जो पहले का लॉस है वो भी कवर कर लेता हूँ। बस वो एक गलती मार्केट के अंदर क्या कर लेती है, पूरा कैपिटल ले जाती है, और वो इसी प्रकार का मार्केट होता है। तो यहाँ पे भी देखिए मार्केट के अंदर कंटिन्यू निफ्टी के अंदर सेलिंग था, थोड़ा बहुत होल्ड किया, गैप अप के बाद मार्केट में जो भी सेल वगैरह करके बैठे थे वो ट्रैप हो गई। तो मार्केट को ओवरऑल क्या करना पड़ेगा, नीचे आना पड़ेगा। ये ज़रूरी तो नहीं नीचे आए, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग ऊपर एसएल नहीं है और जैसे ऊपर जाएगा केवल बाहर आने वाले हैं, तो उसके अकॉर्डिंग मुझे लगता है सेलिंग वगैरह में आ जाना चाहिए। हालांकि जिस प्रकार का लो समय नज़र आ रहा है, ऐसी बातें करना थोड़ी सी डिफिकल्ट लग रही है कि मार्केट नीचे आ जाएगा, लेकिन जो सेटअप नज़र आ रहा है उसी के अकॉर्डिंग ट्रेड बनाना पड़ता है। अब चार्ट में लग रहा है कि सेलिंग का सेटअप बना हुआ है। सेटअप कैसे ढूंढते हैं, एसएल को फाइंड आउट करते हैं। एसएल कैसे फाइंड आउट करते हैं कि ऊपर किसी ने ट्रेड नहीं बना रखा, जो सेल करके बैठे थे गैप अप के बाद 53,000 का ब्रेकआउट हुआ होगा तो वो निकल गए होंगे। तो ऐसी चीज़ों को देखकर जो सेटअप बनेगा उसी के अकॉर्डिंग ट्रेड बनाना पड़ता है। अब वो सही जाए गलत जाए वो मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। जब सही जाएगा तो हम बहुत बड़ा पैसा मार्केट के अंदर बना लेंगे, जब मार्केट में गलत जाएंगे तो हमारा जो लिमिट का लॉस होता है वो लेके मार्केट से निकल जाएंगे। तो अभी ओवरऑल हमें लॉस नज़र आ रहा है, सेलर वगैरह को मार्केट निकाल चुका है। अब जैसे जैसे रिट्रेसमेंट करेगा केवल बायर आने वाले हैं, ऐसी प्रोबेबिलिटी को देखते हुए मैंने पुट साइड का ट्रेड बनाया। जब तक मार्केट ऊपर जा रहा था तब तक मैंने एंट्री नहीं लिया, जब रिजेक्शन देना शुरू किया तब जाकर मैंने क्या किया, मार्केट के अंदर एंट्री किया है। तो ये हमारा एंट्री से लेके एग्जिट तक का प्लान मैंने आपके साथ डिस्कस किया। अभी हम थोड़े बहुत प्रॉफिट वगैरह में भी आना शुरू हो चुके हैं, तो देखते हैं क्या होता है।
तो यहाँ पे देखिए हमारी पोजीशन में लॉस वगैरह काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहा है। इस संकट की घड़ी में कौन हमें बचाने आएगा वो तो चार्ट के अंदर देखते हैं। ओवरऑल ऐसा तो कुछ नज़र नहीं आ रहा जिसके अकॉर्डिंग हम ये बोलें कि मार्केट अभी गिरावट में जाने वाला है। लेकिन हाँ, जिस प्रकार का प्रोबेबिलिटी देख के हमने ट्रेड बनाया था उसमें अभी भी कोई चेंज नहीं है, मार्केट कंटिन्यू ऊपर जा रहा है तो बायर तो आएंगे और जैसे ही बायर आएंगे अपना काम मार्केट करना ज़रूर शुरू करेगा। उसमें टाइम कितना लगेगा या फिर हम गलत सोच रहे हैं वो तो देखिए क्लोजिंग जब हम करेंगे पोजीशन को तब पता लगेगा। अभी तो जो लॉस वगैरह चल रहा है थोड़ा बहुत इंक्रीज ही हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए हमारी पोजीशन में जो लॉस नज़र आ रहा था उसमें कहीं ना कहीं प्रॉफिट नज़र आना शुरू हो चुका है। तो अभी हम वेट करेंगे मार्केट के अंदर, अभी तो जस्ट प्रॉफिट चलना शुरू हुआ है, टारगेट वगैरह में टाइम लगने वाला है। तो अगर 53,000 तक भी मार्केट आ जाता है या फिर थोड़ा बहुत ब्रेकडाउन मिल जाए तो बड़ा ज़बरदस्त प्रॉफिट हमारा हो सकता है। और ऐसा ही कुछ ना कुछ निफ्टी के अंदर मोमेंटम आया हुआ है। तो चलो अच्छी बात रही कि हमारा लॉस वगैरह कहीं ना कहीं कवर हो रहा है मार्केट के अंदर और प्रॉफिट भी हमारा काफ़ी अच्छा बन सकता है अगर मैं जैसा सोच रहा हूँ वैसा मार्केट करने वाला है तो। तो चलने देते हैं, वेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए निफ्टी बैंक ऑलमोस्ट 53,000 का ब्रेकडाउन वगैरह करने वाला है। मे बी इस कैंडल में या फिर अगली कैंडल में ब्रेकडाउन वगैरह कर दे और निफ्टी के अंदर भी लगभग पच्चीस पाँच सौ ब्रेकडाउन वगैरह होने वाला है। तो उससे पहले पहले हमें क्या कर लेना चाहिए, एग्जिट वगैरह कर लेना चाहिए क्योंकि हमें काफ़ी अच्छा प्रॉफिट नज़र आ रहा है। अब क्या हो सकती है दूसरे लोग भी थोड़ा बहुत ट्राई वगैरह करना शुरू कर देंगे, तो ऐसे कंडीशन में हमें निकल जाना चाहिए। क्योंकि जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि जहाँ पर लगे कि भीड़ इकट्ठा हो सकती है वहाँ से आपको तुरंत भाग जाना चाहिए। हमने जो ट्रेड बनाया था वो भी इसी प्रकार बनाया था। जब मार्केट में ट्रेड बनाया था ऐसा लग रहा था कि ट्रेड गलत जा सकता है। इवन जब दोबारा इसने अपना डबल बॉटम जैसा कुछ बनाकर ऊपर जा रहा था तब भी ऐसा लग रहा था कि हमारा लॉस वगैरह हो सकता है। लेकिन अच्छी बात रही कि मार्केट ने ब्रेकआउट वगैरह नहीं दिया, उसी से पहले मार्केट ने रिजेक्शन देना शुरू कर दिया। मैं देख रहा था कि अगर थोड़ा बहुत रुकेगा 53,000 का ब्रेकडाउन हो जाता है और भी हमारे लिए अच्छा रहेगा, लेकिन कोई बात नहीं। अब, अब इसने क्या कर दिया, टाइम स्पेंड कर दिया। टाइम स्पेंड करने के कारण क्या होता है, दूसरे लोगों को भी समझ में आना शुरू हो जाता है कि मार्केट सेलिंग में जा सकता है। यहाँ तक तो देखिए किसी को पता ही नहीं लगता कि मार्केट नीचे जाने वाला है, तो इतना तेज़ी से मोमेंटम मार्केट कर लेता है। लेकिन यहाँ पर अगर रुक गया तो दूसरे लोग भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि बाइंग करना है या फिर सेलिंग करना है। तो ऐसी कंडीशन में और अगर हमारा प्रॉफिट ठीक नज़र आ रहा है तो ब्रेकडाउन वगैरह देखने की आवश्यकता नहीं, थोड़ा सा पहले निकल जाते हैं। जैसे हमने कल कॉल में काम किया था, 500 से पहले निकल गए थे, हालांकि बाद में बड़ा मोमेंटम मार्केट ने दिया, लेकिन इस बड़े मोमेंटम के चक्कर में कभी ना कभी ट्रैप भी हो जाते हैं। तो ऐसा मैं कभी भी नहीं करता, बचने की कोशिश करता हूँ। तो देख तो रहा था कि ब्रेकडाउन वगैरह हो जाए, लेकिन प्रॉफिट ठीक नज़र आ रहा है। और पहली बात देखिए हमें ठीक ठाक लॉस नज़र आया तो उसके बाद हमें प्रॉफिट देखने को मिला है। तो ये तो मैं आपको क्लियर बोल ही रहा था कि सेलर को तो मार्केट निकाल ही चुका है, ब्रेकआउट के बाद वो निकल ही चुके हैं। तो अब अगर मार्केट कंटिन्यू जाएगा तो ऑलरेडी चार्ट कैसा बना हुआ है, ऊपर ऊपर का ही चार्ट बना हुआ है। तो ऐसे चार्ट को देखकर आज भी ऊपर जाएगा तो केवल बायर आने वाले हैं। तो ऐसे कंडीशन में बायर अगर एक तरफ आएंगे तो मार्केट ऊपर जा नहीं पाएगा। मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं हमें सेलिंग का मोमेंटम देखने को मिल जाना चाहिए। ऐसी कंडीशन को देखते हुए हमने सेलिंग किया, थोड़ा हमें पेशेंस के साथ वेट तो करना पड़ा, क्योंकि जब ऊपर जाता है ना तो ऐसा लगता है गलत पोजीशन बन गया। लेकिन फिर भी मैं आपको बोलता हूँ कि लिमिट के अकॉर्डिंग एग्जिट किया करो ताकि आप अपनी पोजीशन को बचा लोगे। अदरवाइज़ अगर अपने मन के अकॉर्डिंग सोचोगे कि मुझे निकल जाना चाहिए तो मार्केट निकाल देगा आपको, कैंडल ही ऐसे बनेंगे। तो ऐसा आपको ध्यान रखना चाहिए, पैसेंस के साथ वेट करोगे तो जो लॉस वाला पोजीशन है वो भी आपको प्रॉफिट में आ जाएगा। लेकिन हाँ, लॉस का लिमिट ही तक पैसेंस रखना, उसके बाद पैसेंस रखना शुरू कर दिया तो प्रीमियम जीरो जीरो हो जाएंगे, ऐसा भी नहीं करना है। तो आज के दिन बड़ा अच्छा प्रॉफिट बना, थोड़ा सा रिस्की ट्रेड था, लेकिन ओवरऑल टारगेट भी हमें वैसा ही देखने को मिला। धन्यवाद।